आज है तीन नवंबर 2024 और आज टमाटर का जो थोक मंडी भाव है खेत से वह है आठ सौ पचास रुपये हमारे क्षेत्र पर अलग अलग क्षेत्र पर जो इसका प्राइस है वह अलग अलग हो सकता है किसान साथियों। तो दिवाली के बाद जैसे कि कल गोवर्धन पूजा था और आज भाई दूज है तो पिछले दो तीन दिनों के मुकाबले जो है रेट में थोड़ा उछाल देखने को मिला है किसान साथियों। तो आगे जो है रेट क्या हो सकता है इसके बारे में आज हम विचार करेंगे। तो सभी जानकारी सही विधि से समझने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और चैनल पर नए तो पहले चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। किसान साथियों, दिवाली के जो पहले लगभग चार से पाँच दिन बाद पहले जो है रेट काफ़ी ज़्यादा डाउन होते जा रहा था, लगभग छः सौ रुपये पर कैरेट के हिसाब से आ गया था, फिर साढ़े छः सौ, सात सौ इस तरीके से बढ़ रहा था और आज के टाइम पर जो है साढ़े आठ सौ हुआ है। तो इसमें अभी क्या, अभी का सिचुएशन ऐसा है किसान साथियों की त्यौहार के चलते जो है सभी किसानों का जो तुड़ाई है, जो टमाटर है वह रुक जाता है। तो रुकने के बाद जो त्यौहार के जस्ट बाद, मतलब आज के दिन से जब हम आज यह वीडियो शूट कर रहे हैं, इस दिन से जो है तोड़ाई जो है कई जगहों पर स्टार्ट हो जाता है और कई जगहों पर और भी आज का जो दिन है वहाँ पर त्यौहार माना जाता है। तो त्यौहार जहाँ पर त्यौहार होता है वहाँ पर तो तोड़ाई होता ही नहीं है, लेकिन जहाँ पर त्यौहार नहीं होता वहाँ का जो हार्वेस्ट है वह एक साथ होता है। तो उस चलते जो है रेट जो है किसान साथियों ऊपर नीचे होता है और उसी में कई सारे किसान यह सोचते हैं कि टमाटर के एकदम बाद सभी किसान एक साथ जो है तोड़ाई करने वाले हैं, तो वैसे में जो रेट है वह और ज़्यादा डाउन होने वाला है। यह सोचते इस चलते कई सारे जो किसान है वह टमाटर को एक दो दिन और रोक लेते हैं, लेकिन इसमें जो है एक्चुअल में रेट का कोई फिक्स नहीं रहता। उसी के चलते मतलब काफ़ी सारे किसान मान के चलो रोक दिए, तो जो त्यौहार के जस्ट बाद जो है कम ही हार्वेस्ट होने वाला है। तो उस चल उसके चक्कर में हो सकता है कि त्यौहार के तुरंत जस्ट बाद रेट और अच्छा देखने को मिले, उसके अगले दिन जो है रेट डाउन चला जाए, तो इस चक्कर में रेट ऊपर नीचे होगा। यह सोचकर काफ़ी सारे जो किसान हैं वह आज कर आज तोड़ाई करूंगा, कल तोड़ाई करूंगा, इस चक्कर में लगभग दो दिन, चार दिन, पाँच दिन तक रोक रोक लेते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि दिवाली के लगभग आठ दिन के आठ दिन बाद तक जो रेट है वह किधर जाने वाला है इसके बारे में कुछ परफेक्ट कह नहीं सकते, रेट कुछ भी हो सकता है। जब आठ दिन हो जाता है लगभग लगभग, उसके बाद जो है जब नॉर्मल सब चीज़ जो है स्टार्ट हो जाता है। अभी होता क्या है किसान साथी, दिवाली के चलते सबका जो है एक साथ जो तुड़ाई है वह रुक जाता है, नहीं तो ऐसे में होता क्या है कि कई क्षेत्रों में आज तुड़ाई हो रहा है, कई क्षेत्रों में कल तुड़ाई हो रहा है, तो जो रनिंग निकल रहा है वह निकलता रहता है। लेकिन त्यौहार के चलते सब जो है मान के चलो एक नए सिरे से स्टार्ट होता है। तो आठ दिन में जो है किसान साथी वह एक शेड्यूल फिर से बन जाएगा। कई सारे जो है आज तोड़ाई करेगा, कई सारा कल तोड़ाई करेगा, तो जो माल है, जो टमाटर है वह जिस तरीके से निकल रहा है, जिस तरीके से रनिंग था उस तरीके से जब रनिंग पकड़ लेगा, उस समय पर जो रेट है वह क्या चलेगा वहीं पर डिसाइड होगा कि रेट जो है आगे ऊपर जाने वाला है कि नीचे आने वाला है। वैसे अभी के टाइम पर जिस हिसाब से हम देख रहे हैं किसान साथियों, रेट जब साढ़े आठ सौ दिवाली के तुरंत बाद देखने को मिल रहे तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और देखने के मतलब जिस हिसाब से लग रहा है कि आगे जो है रेट हंड्रेड परसेंट और ऊपर जाने वाला है। और रेट इतना बेहतरीन होने का कारण एक यह भी है किसान साथियों कि हम काफ़ी क्षेत्रों में घूमे हुए हैं, देखते रहते हैं। अभी के टाइम पर जो टमाटर है वह बिल्कुल ना के बराबर है। जो जहाँ पर हार्वेस्ट हो रहा है किसान साथियों, जिन जिन बाड़ियों पर, वहाँ पर जो टमाटर है वह बिल्कुल ना के बराबर ही निकल रहा है। हमारा भी आज जो तुड़ाई है वह स्टार्ट मतलब तुड़ाई आज चल रहा है। अभी जो है हमारा टमाटर देख पा रहे हैं कि अभी मतलब इसका जो हार्वेस्ट है वह स्टार्ट हो रहा है। अभी जो है यहाँ से रनिंग पकड़ने वाला है, क्योंकि एक बार जो है हमारा जो टमाटर वह पूर्ण रूप से निकल चुका था। निकलने के बाद जो टमाटर निकलना है वह पूर्ण रूप से कम हो गया था, एक दो करेट तीन करेट इसी तरीके से निकल रहा था। अभी जब नया जो फल है वह जो है पूर्ण रूप से फिर से तैयार हो चुका है इस तरीके से, और इसमें जो है पकना भी स्टार्ट हो चुका है। तो अभी ये धीरे धीरे रनिंग पकड़ने वाला है। तो इसी तरीके से ज़्यादातर जो किसान है उसका टमाटर एक तो पूर्ण रूप से जर्जर होकर ख़त्म हो चुका है, या फिर ठीक तरीके से फसल को ही तैयार नहीं कर पाए, फल सेटिंग सही तरीके से नहीं कर पाए। और एक तो ये कारण है किसान साथियों, और दूसरा जो चीज़ है वह कि जो टमाटर है वह अभी निकलना स्टार्ट नहीं हुआ। पहला शिफ्ट सभी का ख़त्म हो चुका था, दूसरा शिफ्ट जो है अभी निकलना स्टार्ट हो रहा है। दस पंद्रह दिन में जो है उसका रनिंग पकड़ने वाला है। तो अभी जो है ऑल ओवर देखा जाए तो मार्केट में जो है मंडियों पर जो है माल कम जा रहा है, जो टमाटर है वह कम ही निकल रहा है। इस चलते भी जो रेट है वह ऊपर जाने की संभावना है। और जब हम आठ दस दिन बाद की बात कर रहे हैं, दिवाली के आठ दस दिन बाद क्या हो सकता है, तो उसी स्टेज में जो है किसान साथियों जो हार्वेस्ट है लगभग लगभग सभी किसानों का वह फिर से एक बार पीक पे जाने वाला है, हाईएस्ट जो है निकलने वाला है। अभी भी हमारा जो टमाटर है कह सकते हैं कि बिल्कुल ना के बरोबर निकल रहा है, तो आठ दस दिन बाद एक अच्छा खासा जो प्रोडक्शन है वह निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो उसी तरीके से सभी किसानों का जो तुड़ाई है वह बहुत ही ज़्यादा निकलने वाला है किसान साथियों। तो मार्केट में जो टमाटर है वह आगे चलकर दस पंद्रह दिनों में तो काफ़ी बेहतरीन आने ही वाला है, लेकिन उतना भी नहीं आने वाला, ये भी एक पॉइंट है किसान साथी। क्योंकि जैसे कि बताया ज़्यादातर किसानों ने फल सेट नहीं कर पाए या फिर टमाटर पूर्ण रूप से खत्म हो चुका है। इस चलते टमाटर तो जाने वाला है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उतना ज़्यादा हाई लेवल पर जाने वाला है कि रेट को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित कर सके। तो ऑल ओवर अगर देखा जाए तो अभी आगे जो है कुछ दिनों तक, कम से कम पंद्रह से बीस दिनों तक तो रेट तो मेरे को लगता है कि बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है। रेट डाउन जो है नहीं जाने वाला, और हो सकता है कि और भी ऊपर चला जाए, जैसे कि शुरुआती दौर में था हज़ार रुपये, बारह सौ रुपया, तेरह सौ रुपये तक भी देखने को मिल सकता है अगर इसी तरीके से जो हालात है वह बने रहे तो। अभी आज के टाइम पर आपके क्षेत्र में क्या चल रहा है टमाटर का थोक मंडी भाव, आपको क्या लगता है आगे टमाटर का रेट को लेकर बढ़ने वाला है कि घटने वाला है, वह आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।